हेलो स्टूडेंट, आप सभी का एक बार से फिर से स्वागत है मेरे channel GK with RD sir. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं the great Ashoka Ashoka king के बारे में हम डिस्कस करेंगे। मौर्य वंश के सबसे शक्तिशाली राजा जो थे वो थे अशोक, जिनके बारे में हम इंडिया की हिस्ट्री में तो बहुत काफ़ी चीज़ों में इसमें पढ़ते हैं अशोक के बारे में। तो आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जी अशोक के बारे में कि ये कैसे राजा बने, कैसे इन्होंने बौद्ध धर्म को अपनाया और कैसे ये कौन-कौन सी इन्होंने जो लिटरेचर्स वगैरह उन सभी को कैसे इन्होंने फॉलो किया। तो इस चीज़ों को हम देखने वाले हैं सभी इस लेक्चर के अंदर। तो I hope कि आप सभी को इससे पहले वाले जितने भी लेक्चर हैं आप सभी ने देखे होंगे। अगर जो स्टूडेंट इस चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें टू एवरीवन। इसी तरह की फर्दर्स वीडियो आपको मिलती रहेंगी इसी चैनल के ऊपर। तो आइए जी हम अपने अशोक के बारे में आज डिस्कस करते हैं। तो इसमें क्या बोल रहा है जी अशोक, आपको पता है जी मौर्य वंश मगध के ऊपर जब 16 जनपद पूरे थे तो उनमें से मगध सबसे आगे निकला था। तो उसके ऊपर मगध के ऊपर सबसे शक्तिशाली जनपद जो था इसके ऊपर मौर्य वंश की स्थापना आपको पता है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा की जाती है। चंद्रगुप्त के बाद देसी राजा का जो उसके देसी रानी का जो बेटा होता है बिंदुसार, इसके फादर साहब जो अशोक के होते हैं वो बैठते हैं। उसके बाद अशोक महान आता है। तो अशोक महान जो ग्रेट अशोका, जिसको हम एज सिकंदर के रूप में जैसे मान सकते हैं, क्योंकि हमारे लिए तो ये सबसे पहले राजा थे। तो बिंदुसार के का उत्तराधिकारी कौन थे जी? अशोक। आपने ये याद रखना है, इनको अशोक महान भी कहा जाता है इनकी रचनाओं के कारण, ठीक है जी। उसके बाद 269 ईसा पूर्व में मगध की गद्दी के ऊपर ये बैठते हैं। और इसकी जब ये राजगद्दी पर बैठ रहे थे तो ये उस टाइम पे किस कौन सी जगह के गवर्नर थे? तो आपको पता होगा कि लास्ट में दो बिंदुसार के दो बेटों के बीच में लड़ाई होती है। तो इसमें एक तो थे सुसीम और एक थे अपने अशोक। तो अशोक अवंती, आपको पता है अवंती जनपद जो आज उज्जैन जैसे नाम शहर है उसके यहाँ पे ये राज्यपाल थे। और जो सुसीम थे वो तक्षशिला जो पाकिस्तान का पेशावर वाला एरिया उसमें वहाँ पे गवर्नर थे। तो सुसीम वहाँ पे हुए दो विद्रोहों को दबाने में नाकाम रहते हैं। इसी तरह से अशोक को भेजा जाता है। तो अशोक बड़ी चतुराई के साथ उस विद्रोह को दबा देते हैं, जिसके कारण इनको फिर आगे आने वाले राजा घोषित कर दिया जाता है। तो ये एक, एक तथ्य मिथ भी है कि कहते हैं कि अपने 99 ब्रदर को मारकर ये अपनी गद्दी के ऊपर बैठे थे। तो यहाँ से तो इनका एक क्रूरता के बारे में पता लगता है कि ये अपने ब्रदर को मारकर गद्दी के ऊपर बैठा था। तो काफ़ी बुकों में काफ़ी कुछ दिया हुआ है, तो हमें जो भी जो मैंने आपको बताया उसको थोड़ा आप याद भी कर सकते हैं, क्योंकि वो आपसे पूछा पूछा नहीं जाएगा। तो उसके बाद हम हम इसके बारे में बात करते हैं जी। अशोक जो अशोक ने अशोक का जो नाम है अशोक, वो दो अभिलेखों के अंदर इसका नाम पड़ता है। वो दो अभिलेख जो थे वो थे मास्की और गुजरा नामक दो अभिलेख थे जिसमें अशोक का नाम अशोक लिया गया है। अदरवाइज़ इनको प्रियदर्शनी के नाम से ही जाना जाता था उस टाइम पे। तो उसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं जी, ठीक है जी। तो उसके बाद हाँ जी स्टूडेंट, उसके बाद पुराणों के अंदर इनका जो अशोक जो थे इनको अशोक वर्धन के नाम से जाना जाता है। आपको पता है पुराणों की संख्या अठारह थी, तो हर वंश के अंदर एक एक पुराण लिखा जाता था उस टाइम के ऊपर। तो पुराणों से भी हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिलता है। तो अशोक को अशोक वर्धन बोला जाता था। तो अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष, देखो जी जब इनका राज्याभिषेक होता है तो देखो 269 के ऊपर ये गद्दी के ऊपर बैठते हैं। तो वैसे तो तो उसके बाद ये आठवें साल ही कलिंग के ऊपर आक्रमण कर देते हैं। उसके बाद इनका राज्याभिषेक आपको पता है एक बार फिर होता है। तो इन्होंने क्या किया था जी, जो कलिंग के राजा थे, जो कलिंग के राजा थे बारमेल, उनकी राज राजधानी थी तोसली। अब याद रखें कि सभी लगभग पूरे इंडिया के ऊपर इनका राज था। एक छोटा सा राज्य था जिसका नाम था कलिंग। तो कलिंग के राजधानी थी तोसली। तो उस पे इन्होंने, वैसे तो उन्होंने, वैसे इनको ज़रूरत नहीं थी क्योंकि एक छोटा सा राज्य था, हमें इसकी ज़रूरत भी नहीं थी इतनी, बट इसने अपनी क्रूरता को दिखाने के लिए वहाँ पे कलिंग के ऊपर आक्रमण किया। और जब ये कहते हैं जी इनकी लाइफ का सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट भी यही था कि जब ये एक क्या होते हैं कि क्रूरता के वाले जीवन को छोड़कर, किंग वाले जीवन से छोड़कर फिर बुद्ध धर्म को अपनाते हैं, ये एक टर्निंग पॉइंट था इनका। क्योंकि जब ये युद्ध के अंदर जाते हैं तो लाखों सैनिक उधर मर जाते हैं, लाखों सैनिक इधर मरते हैं जिसको, तो ये आज कलिंग जो प्लेस है, ये पूछा जाएगा कि इस टाइम पे ये कलिंग प्लेस कहाँ पे है। तो आप कह सकते हैं कि जो उड़ीसा वाला जो एरिया है जहाँ पे जी, वहाँ पे आप देखोगे उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर में कलिंगा स्टेडियम भी है, तो कलिंग प्लेस वहाँ पे था। तो ये आपने याद रखना है, जो कलिंगा की जिसकी लड़ाई थी ये इनके द्वारा लड़ी गई थी। तो इसके बाद ये बुद्ध धर्म में परिवर्तित हो जाते हैं और उसके बाद ये बहुत ही ज़्यादा दयालुता वाला काम स्टार्ट कर देते हैं। तो उसके बाद हम बात करते हैं जी पिलनी का कथन है। पिलनी एक क्या जी, एक हिस्टोरियन है। इन्होंने इन्होंने बताया कि जैसे मिस्र के राजा फिला फिलैंडस फिलैंडस जिसको टालमी थ्री के नाम से, गद्दी के ऊपर Ptolemy one, Ptolemy two, Ptolemy three के नाम से बैठते थे, एक्चुअल में उनका नाम फिलैंडस था, ठीक है जी। तो उन्होंने पाटलिपुत्र में अपने, आप, आपको पता है इन्होंने अपने जो एक राजदूत भे, भेजा था इन्होंने, जिनका नाम था डियानियस। डियानियस नाम एक राजदूत भेजा था अशोक के दरबार में। जैसे मैक्सनी राज्य राजगुप्त जो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे था, डिमेकस जो कि बिंदुसार के टाइम पे था, डेनियस ये अब इनके टाइम पे है, ठीक है जी। इसी तरह से राजदूत आते रहते थे, इसको आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके बाद जिन जैसे इन्होंने बुद्ध धर्म को अपनाया तो ये शिक्षा ली कहाँ से, ये क्वेश्चन आपको बहुत बार पेपरों में पूछा जाता है कि बुद्ध धर्म की शिक्षा ले इन्होंने ली थी उपगुप्त से। ये बौद्ध भिक्षु थे जो उपगुप्त, यहाँ से इन्होंने अपनी शिक्षा ग्रहण की थी। अशोक को धर्म बुद्ध धर्म के अंदर एक ही बुद्ध धर्म में परिवर्तित कर दिया था। तो आप देखिए जी, एक ही फैमिली के अंदर तीन तीन धर्म अपना लिए जाते हैं, क्योंकि ये अपने राजा हैं, राजा वाले शौक हैं। इनके फादर जो थे चंद्रगुप्त मौर्य दादाजी, वो जैन धर्म में चले गए। उसके बाद इनके बे, बेटे आए, वो उनकी जैसे उनकी सलेखना प्रोसेस से जब उनकी डेथ होती है उसको देखकर वो कहते हैं कि खा पी के बंदे को मरना चाहिए, तो वो उन्होंने आजीविका धर्म अपना लिया। तो उसके बाद अब ये बेटा आता है, कहता है ये पा, पापा तो पागल हो गए हैं, ये तो खा पी के सारा राज लुटा लुटा रहे हैं। तो इस इन्होंने क्या किया जी, फिर बुद्ध धर्म को अपना लिया अपने तरीके से। तो ये एक ही परिवार के अंदर तीन तीन धर्म अपनाए जा रहे हैं। तो लोग कन्फ्यूज़न है कि कौन सा धर्म अपनाया जाए, कौन सा हमारे राज्य का कौन सा एक्चुअली सही धर्म कौन सा है। तो लोगों को बहुत ही गुमराह किया जाता था इस टाइम पे, ठीक है जी। तो अशोक ने अशोक ने आजीविकों के लिए, क्योंकि इनके फादर साहब ने आजीव आजीविक धर्म अपनाया था, तो आजीविकों के जो संप्रदाय के लोग होते थे, जो प्रचार करते थे, उनके लिए बराबर की पहाड़ियों में चार गुफाएँ बनाई गई, जिनका जिनका नाम था कर्ज, चौपार, सुदामा, विश्व झोपड़ी। तो ये आपको विश्व झोपड़ी के नाम से क्वेश्चन आ सकता है कि विश्व झोपड़ी जो नाम थी ये क्या था। तो ये जी आजीविका धर्म के लिए बनाया गया एक गुफाएँ थी, ठीक है जी, आपने ये याद रखना है। अशोक के पुत्र दशरथ ने भी आजीविका आजीविकों का, देखो जी अब अशोक के जब जिसके पोता आता है वो भी क्या कहता है जी, मेरे दादाजी के परदादा जी वो बहुत अच्छे थे, उन्होंने खा पी के अपनी ज़िंदगी को गुजारा है। तो वो भी एक टाइम पे क्या करते हैं, बुद्ध धर्म जो अशोक थे ये तो बुद्ध धर्म में थे, इनके द्वारा ये कहते हैं कि ऐसे थोड़ी होता है कि सभी एक ही पैसा एक जगह पे लगा दो, धर्म में लुटाई जा रहे हैं, ऐसा थोड़ी होता है। तो ये क्या करते हैं जी, आजीविका धर्म को अपना लेते हैं इनके बेटे, ठीक है जी। आने वाली पीढ़ी फिर आजीविका धर्म में चली जाती है। तो इन्होंने नागार्जुन नामक गुफा भी प्रदान की थी आजीविकों के लिए बाद में, ठीक है जी, ये थोड़ा सा याद रखना है। अच्छा, अशोक की मात्रा माता का नाम था जी सुभद्रांगरी, सुभद्रांगरी इनके माता का नाम था। अशोक ने बुद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने बेटे और पुत्री को श्रीलंका में भेजा था, जिसको साइलोन बोलते थे। तो ये याद रखना है, महेंद्र वर्मन और संघमित्रा ये दो पर्सन थे जो श्रीलंका में बुद्ध धर्म के प्रचार के लिए गए थे, अब ये याद रखना है आपने। अच्छा, भारत में शिलालेख का प्रचलन, अब याद रखना भारत, ये सारी प्रथाएँ ईरान से हमने कॉपी की हैं, ईरान से कॉपी, ये ईरान में जो भी पत्थरों पे खुद खुदाई करवाना, एक सिंबल लाइक स्ट्रक्चर बनवा देना, नए नए सभी राज्यों को एक छोटे छोटे राज्यों में बांटकर गवर्नर नियुक्त करना और वहाँ से टैक्स कलेक्ट करना, बड़ी रूप में सेना को रखना, ये सारी चीज़ें जी ईरान के शासकों के द्वारा सीखी गई थी। अशोक इनको अपने देश में इम्प्लीमेंट करता है, अपने राज्य में इम्प्लीमेंट करने वाला राजा था अशोक, जिसके द, जिसके इसके कारण ही शिलालेख पर लिखना और ये चीज़ें प्रचलित होती हैं हमारे यहाँ पर। तो ये शिलालेख क्या होता है जी, शिलालेख होता है कि शिला होता है कि एक बड़े से पत्थर के ऊपर कई चीज़ों को लिखवाना, ये होता है शिलालेख। तो भारत में शिलालेख का प्रचलन अशोक के द्वारा स्टार्ट किया गया था, ये याद नहीं याद रखना है आपने।
अशोक ने जो शिलालेख था ये काफ़ी, क्योंकि इसका अफ़गानिस्तान, साउथ और ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट और पूरे नॉर्थ में, ये चारों दिशाओं में इसका राज्य था। तो चारों दिशाओं में चारों अलग अलग भाषाएँ बोली जाती थीं। अब ये याद रखना, चारों भाषाओं में इन्होंने अपने क्या है, शिलालेख लिखवाए थे। ब्राही लिपि, खरोष्ठी लिपि, ग्रीक, अरमाइक, ये क्या था, ये सारे ये जो लिपियाँ थी जिसमें अंदर उस टाइम पे बोली जाती थी, तो इन्होंने उसमें सभी में अपनी ये शिलालेख की खुदवाई करवाई थी। उसके बाद ग्रीक और अरमाइक लिपि का अभिलेख आपको अफगानिस्तान में मिलते हैं, क्योंकि आपको पता है एशिया से आने वाले लोग अफगानिस्तान, पाकिस्तान पार करके आएंगे, तो वहाँ पे जितने भी अभिलेख मिलते हैं आपको शिलालेख, तो वहाँ पे आपको लिपि मिलेगी आपको, ये लिपि जो है आपको मिलेगी ग्रीक और अरमाइक, ठीक है जी। ये लिपि आपको यहाँ पे जितने भी शिलालेख मिलेंगे अफगानिस्तान वाले एरिया में, वो सारे आपको ग्रीक और अरमाइक लिपि में मिलेंगे। खरोष्ठी लिपि क्या थी जी, उत्तर भारत में, जब ये यहाँ जहाँ पाकिस्तान है हमारा, और पाकिस्तान और जो पंजाब वाला हरियाणा वाला एरिया, यहाँ पे जो लिपि बोली जाती थी उसको बोलते हैं खरोष्ठी लिपि। अब आपको याद होगा कि जो पंजाबी लैंग्वेज है वो भी खरोष्ठी लिपि से बाद में आती है। तो उसके बाद देखिए जी, जब बाकी शेष भारत के अंदर ब्राह्मी लिपि बोली जाती थी। अब आपको इस जितने भी अभिलेख मिलेंगे नॉर्थ इंडिया में, साउथ इंडिया में, वो सारे ब्राह्मी लिपि में हैं। जो नॉर्थ इंडिया में पाकिस्तान वाला एरिया, जो पंजाब वाला, जो जम्मू कश्मीर वाला एरिया है, वहाँ पे आपको ये खरोष्ठी लिपि मिलेगी, बाकी आपको ग्रीक और अरमाइक लिपि मिलेगी। तो इसी तरह से अशोक ने अभिलेखों के भी तीन भाग करवाए थे। अभी देखो जी, जो अभिलेख होते हैं, अभिलेख क्या होते हैं जी, ये भी एक इन जो कोई भी चीज़ें जो होती हैं पत्थरों के ऊपर लिखवाना, इनको तीन तरीके से लिखवा सकते हैं। शिलालेख क्या होते हैं, जो बहुत बड़े पत्थर हैं उनके ऊपर उनके ऊपर कुछ लिखवा देना, उसको बोलते हैं शिलालेख, ठीक है जी। जब ये एक स्तंभ के रूप में, एक एक पत्थर को एक स्तंभ के रूप में उसके ऊपर कुछ लिखवाना, उसको हम बोलते हैं स्तंभ लेख, ठीक है जी। और जब गुफाओं के अंदर किसी चीज़ को लिखवाना, जैसे कोई गुफा है उसके अंदर पेंटिंग करवा देना, या उसके अंदर कोई चीज़ें लिखवा देना, उसको बोलते हैं गुहा लेख। तो अभिलेखों को तीन भागों में, जो अभिषेक के अशोक के लेखों अभिलेखों को तीन भागों में डिवाइड किया गया है। अशोक के शिलालेख की खोज, अशोक के द्वारा जो शिलालेख थे इसकी खोज जो की गई थी सतारह सौ पचास ईस्वी में पटेंद्री फ्लेंथर नामक एक हिस्टोरियन थे, इन्होंने इनकी खोज की थी। इन्होंने बताया था कि अशोक के द्वारा चौदह चौदह अभिलेख ऐसे थे जिनकी शिलालेख थे, जिनकी अपने ये सब कुछ कहते हैं ना, ये बनवाए गए थे, ठीक है जी। तो अशोक के अभिलेखों को पढ़ने की सबसे पहली सफलता अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में जेम्स प्रिंसेस प्रिंसेप, ये भी एक हिस्टोरियन है, इन्होंने पहली आ, ये अभिलेख को पढ़ना स्टार्ट किया था जो अभिलेख इनके द्वारा लिखे गए थे। अब जो अभिलेख है ना जी, शिलालेख हैं, ये क्या जी, इसके ऊपर चौदह बातें ऐसी हैं जो हर एक अभिलेख के ऊपर आपको देखने को मिलेंगी। तो एक जो शिलालेख होंगे उसके ऊपर रूल और रेगुलेशन होंगे, और जो शिलालेख हैं उसके ऊपर आपको पूरे राज्य के जो भी चीज़ें हैं गलत, क्योंकि जब ये धर्म में परिवर्तित होते हैं तो ये क्या करते हैं, एक अपनी तरफ से एक बिल्कुल एक दयालु पर्सन बन जाते हैं। तो उसके बाद अब मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में और बताता हूँ, आगे चलें तो देखिए जी, अब देखिए थोड़ा सा इसको समझिए, फिर मैं आगे नेक्स्ट लेक्चर में इसको और एक्सप्लेन करूंगा। देखो जी, जब अशोक राजा बनता है, अशोक राजा था इससे पहले, धर्म से पहले अशोक राजा था, तब ये बहुत ज़्यादा क्रूर था। जब ये धर्म को अपना लेता है तो उसके बाद ये क्या बन जाता है जी, बहुत ज़्यादा दयालु बन जाता है। अब दयालु क्या बन जाता है जी, इसके सामने दो प्रॉब्लम आती हैं। एक, एक तो इसने अपने धर्म को प्रचार करना है, ठीक है जी, तो लोगों पे विश्वास भी बनाए रखना है कि क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा दयालु बन गया तो लोग इसके खिलाफ विद्रोह भी कर सकते हैं। अगर इसने, इसने, इसने अगर युद्ध की नीति को छोड़ दिया तो इसके खिलाफ लोग क्या करेंगे, युद्ध भी कर सकते हैं। इसी तरह से इसने युद्ध भी करना है, लोगों के ऊपर जो आसपास के आस पड़ोस के जो राजा हैं उनके ऊपर दबदबा भी बना रहे कि अशोक पहले वाला अशोक ही है, ऐसा नहीं कि इसने धर्म अपना लिया तो अशोक बदल गया है, तो उनको ऐसा भी फील ना हो। तो ये क्या करता है जी, दो चीज़ें स्टार्ट करता है अपनी लाइफ के अंदर, क्योंकि इसको दो प्रॉब्लम आ रही थी। एक तो, एक तो ये धम्मघोष और एक भैरव घोष, दो चीज़ें ये एक नया, नया सिस्टम लागू करता है ताकि अब ये क्या करता है जी, देखो जी मैं अब धर्म को अपना चुका हूँ, अगर आपने मुझे अगर आपने सही तरीके से टैक्स दिया, लोगों में आ, से नियंत्रण रखा आपने अपनी लैंग्वेज के ऊपर, आपने मेरे को टैक्स देते रहे, आप अपने आ, अपने राज्य के अंदर सही सिस्टम से चलते रहे, तो मैं आपको कुछ नहीं करूँगा, जितना भी पैसा है मैं आपकी भलाई के लिए लगाऊंगा, जितना भी कुछ होगा। तो ये बातें सारी इन्होंने कहाँ पे लिखवा दी थी, ये शिलालेख के अंदर लिखवा दी थी। उसके बाद स्तंभ लेख में क्या होता है कि धम्मघोष, तो उसको बोला जाता था धम्मघोष। तो उसके बाद भैरव घोष में क्या था जी, नज़दीक के राजाओं को अब जो राज्य की बात है वो कहीं बाहर ना पता लगे, तो उसके लिए इन्होंने क्या किया था, धम्मघोष, तो भैरव घोष चलाया था। इसमें क्या था कि उन राजाओं के लिए तो मैं क्या जी बहुत क्रूर हूँ, मैं आज भी वही बात कर सकता हूँ, अगर वो मुझे विवश ना करें, अगर वो मेरी अधीनता को स्वीकार कर लेते हैं तो मैं उनके लिए एक अच्छा राजा हूँ, अगर वो मेरी बातों को नहीं मानेंगे तो मैं एक क्रूर राजा हूँ, जैसे मैंने कलिंग के अंदर किया वैसे ही मैं वहाँ पे करूँगा। तो इस तरह से इन्होंने धम्मघोष और भैरव घोष, जब बहुत ज़्यादा लिटरेचर में जाके पढ़ते हो, इस यहाँ पे तो शायद नहीं लिखा हुआ, भैरव भैरी घोष और धम्मघोष यहाँ पे एक लाइन में दिया हुआ है, तो इनमें आपको समझ आ गया क्या कह रहे हैं। धम्मघोष के अंदर इसने राज्य के अंदर लोगों को मनाया कि आप मेरे प्रति आप वफादार रहोगे, मैं जैसे बोलता हूँ वैसे करे चलोगे, तो मैं आपके लिए एक बहुत अच्छा राजा हूँ। अगर आपने कोई भी गलती की तो बाकायदा फिर मुझे उसको पाप को करना पड़ेगा, मैं करना नहीं चाहता हूँ। इस चीज़ों को इन्होंने ये धम्मघोष के अंदर डिफाइन किया। तो उसके बाद स्तंभ लेख में ये इन्होंने बताया कि मैं एक क्रूर राजा हूँ, दूसरे राज्यों को ये बताने की कोशिश की मैं वही राजा हूँ कि जैसे मैं पहले था। तो ये चीज़ें दोनों चीज़ों को साथ लेके चलता है। तो ये सिस्टम सिर्फ लोगों को समझ नहीं आया, पर वहाँ पे उस टाइम पे इसकी इतनी चालाकी के साथ इतनी सारी चीज़ों को कंट्रोल किया। ठीक है जी, I hope कि आपको ये चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो चौदह बातें थी ऐसी चौदह बातें थी तो चौदह अभिलेख थे, तो जिनके अंदर ये सारे लिटरेचर में लिखा होता है कि मैं आपके लिए क्या क्या कर सकता हूँ, अगर आप मेरे प्रति वफादार रहोगे, मुझसे लड़ाई नहीं करवाना चाहते, अगर क्योंकि अगर मैं लड़ाई करूँगा तो पाप मुझे भी लगेगा, और आपने मुझे लड़ाई के लिए विवश किया तो उसको दुगना पाप आपका जो पाप है वो आपका पाप आपको और लगेगा, क्योंकि मुझे आपने विवश किया है, बौद्ध भिक्षु को उकसाया आपने इस बात को करने के लिए। तो इस तरह से इन्होंने ये सारा सिस्टम चलाया था। तो ये चौदह अभिलेख थे, इनमें आपको एक जैसी शिक्षाएं मिलेंगी, जहाँ जहाँ पे कोई लाइन में फ़र्क है वो सारा अलग अलग होगा, बाकी लाइनें सारी सेम थी, कुछ लाइनें दो डिफरेंस थी जो यहाँ पे आपके लिखी हुई हैं। तो पहला शिलालेख देखिए, पहले शिलालेख में ये बताता है कि पशु बलि निंदा है जी, इसकी पशु बलि की जमा निंदा, ये कहता है कि इसको आपने करना ही नहीं है, पशु बलि को देना ही नहीं है, क्योंकि मैं अगर आप मुझे ऐसा करने पे मैंने आपको बोल दिया कि पशु बलि नहीं देनी है, अगर आप दोगे तो आप मुझे विवश कर रहे हो, किसी बौद्ध भिक्षु को उकसा रहे हो कि आपके खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए, तो आप ये इसको छोड़ दें तो ये अच्छी बात नहीं है, ठीक है जी। तो दूसरे अभिलेख में इसने बताया कि देखो जी अशोक ने क्या किया जी, उसके लिए मनुष्य और पशु दोनों के लिए चिकित्सालय की व्यवस्था की गई, मतलब हॉस्पिटल खोले गए, मेरे लिए दोनों बराबर हैं, अगर आप इस चीज़ों को नहीं चलोगे, आप पशुओं को मारोगे जब कोई, तो इस तरह से मेरे को विवश ना किया जाए। तो इन्होंने ये दो चीज़ें इसमें लिखी दूसरे अभिलेख में। तीसरे भी जो भी अभिलेख था उसमें बताया कि राजकीय अधिकारियों को यह आदेश दिया गया कि हर पाँचवें वर्ष के उपरांत दौरे पर जाएं और शिलालेख में कुछ धार्मिक नियमों का उल्लेख भी किया जाए। इन्होंने बोला कि एक टीम का संगठन किया गया, उसमें यह बोला गया कि पाँच व्यक्ति छः व्यक्ति होंगे, एक टीम जाएगी, वो देखेगी कि राज्य में सारा नियंत्रण हर पाँचवें साल चेक किया जाएगा कि क्या ये सारे लोग सही चल रहे हैं, जिस तरह से मैंने ये शिलालेखों में लिखवाया गया है वो क्या लोग उसको फॉलो कर रहे हैं, अगर नहीं कर रहे तो मुझे विवश किया किया जाएगा कि मैं और इसके ऊपर सख्ती से कानून को इम्प्लीमेंट करूं। तो ये वो लोग होते थे जो सख्ती से कानून को इम्प्लीमेंट करते थे, जहाँ पे भी कोई बुराई लगती थी तो वो क्या करते थे, उसको सुधार करते थे, ठीक है जी, वो राजा को आके बताते थे। तो इस तरह से चलता था सिस्टम। चौथे अभिलेख में ये बताया गया कि भैरी घोष की जगह धम घोष की घोषणा की गई। भैरी घोष क्या था, जब बंदा बहुत ज़्यादा क्रूर होता है, वो किसी की कोई बात नहीं मानता है, तो ए, ए, कहते हैं ना ऑटोक्रेसी होती है वहाँ पे। धम घोष के अंदर दो नीतियाँ अपनाता है, लोगों के लिए सामने सही भी रहता है और पीछे पीछे से वो दो, मैंने अभी पीछे से एक्सप्लेन किया, अगर आप वो समझ गए हो तो आपको ये भैरी घोष और धन धम घोष के बारे में ईजी से एक्सप्लेन हो गया होगा। उसके बाद पांचवें अभिलेख में शिला लेख में इसने क्या किया जी, जो धर्म के महापात्रों की नियुक्ति की गई। देखो जी धर्म के, क्योंकि आपको पता है काफ़ी जो धर्म थे उनमें काफ़ी बुराइयां थी, तो महापात्र जो थे, बड़े बड़े लोग थे जो कहते हैं ना पुजारी होते हैं, उनको समझाया गया वहाँ पे उसको कि आपने गलत तरीके से कोई यज्ञ नहीं बताना है, इस तरह से लोगों को गुमराह नहीं करना है। उस तरह से महाधर्म महापात्रों की नियुक्ति की गई। तो विषय की जानकारी ताकि लोगों पे जो शिलालेख के ऊपर दिया गया लिखा हुआ है उसको अच्छी तरह से लोगों को पहुँचाया जाए ताकि वो उसको फॉलो करें।
छठा अभिलेख था जी, आत्म आत्मनियंत्रण की रक्षा की शिक्षा दी जाती है। उनको लोगों को सेल्फ डिफेंस के बारे में बताया जाए, क्योंकि इसने लड़ाई, अशोक ने धर्म अपनाने के बाद लड़ाई तो करनी नहीं थी तो इन्होंने सेल्फ डिफेंस नाम से एक नई नीति अपनाई ताकि लोग अपनी सेल्फ जो डिफेंस है खुद कर सकें। तो इस तरह से सातवां और आठवां अभिलेख था, इसमें अशोक ने तीर्थ यात्राओं का उल्लेख किया। तीर्थ यात्रा क्या होता था कि लोगों को तीर्थ यात्रा के ऊपर जितने भी थे उनके ऊपर जाने के लिए, आने के लिए सभी को खुली छूट दी गई और उनको बोला गया कि सिर्फ आपने अपने इस जो नियम मैंने बनाए उसको फॉलो करके चलना है। तो नौवां अभिलेख था जिसमें सच्ची भेंट और सच्चे शिष्टाचार के उल्लेख किया गया। तो इसमें यह था कि सच जितने भी आपने जो पॉजिटिवनेस अपने धर्म के प्रति, आपने कोई भी धर्म हो आपने उसके प्रति पॉजिटिवनेस रखना है और पॉजिटिव विचारों को फैलाना है। तो इस तरह से था। दसवां अभिलेख आप देखोगे अशोक ने आदेश दिया कि राजा और उच्च अधिकारियों हमेशा प्रजा के हित में सोचें। कहते हैं कि जो भी राजा बनेगा और जो भी प्रजा राजा के नीचे जितने भी पुरोहित राजा बड़े बड़े जितने भी लोग हैं वो क्या करेंगे जी, लोगों लोगों की भलाई के लिए काम करेंगे। ये दसवें अभिलेख में था। ग्यारहवें अभिलेख में इसमें धम्म की व्याख्या की। धम्म की व्याख्या क्या थी कि मैंने आपको बताया कि धम्म के अंदर जो राज्य के अंदर कानून कैसे चलेंगे धर्म परिवर्तन के बाद, क्योंकि जो अशोक था वो दो दो माइंड यूज़ कर रहा है, लोग बाहर वालों के लिए कुछ और हैं और अंदर वालों के लिए कुछ और है। ठीक है जी। तो उसके बाद जो बारहवां अभिलेख था इसमें बताया गया कि स्त्री महापात्रों की नियुक्ति की गई, सभी प्रकार के विचारों को सम्मान की बात की गई। स्त्रियों की भी महापात्रों में धर्म प्रचार करने के लिए उनको भी लगाया गया, उनकी भी नियुक्ति की गई ताकि अच्छे तरीके से लोगों को बताया जा सके। उसके बाद ताकि ऊंच नीच की भावना को खत्म किया जा सके। तेरहवां अभिलेख, इसमें कलिंग का युद्ध का वर्णन है और अशोक के हृदय परिवर्तन की बात कही गई है। और ये अभिलेख ऐसा था कि यहाँ पे कलिंग के ऊपर नहीं लगाया जाता है, ये राज्य के अंदर लगाया जाता है। तो ये याद रखना, क्योंकि कलिंग वालों को पता लगेगा कि अशोक इस तरह से बहुत ज़्यादा हार्ड हार्ट फील कर रहा है, तो इस तरह से वो कभी भी आक्रमण कर सकते हैं। तो ये चीज़ें वहाँ पे नहीं लगाई जाती। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अभिलेख है, इसके बारे में आपने जरूर याद रखना है। तेरहवां अभिलेख जिसमें कलिंग के युद्ध के बारे में वर्णन की आपको मिलेगा। चौदहवां अभिलेख है जिसमें जनता के धार्मिक जीवन को बताने के लिए प्रेरित किया जाता है कि आप बौद्ध भिक्षु, आप बौद्ध धर्म को अपनाएं, और क्योंकि इसे पूरी तरह से बुद्ध धर्म के प्रति ये पर्सन चला गया था, इसीलिए ये उसको धार्मिक जीवन अपनाने के लिए लोगों को प्रेरित करता है। तो इसी तरह से नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके बारे में और डिटेल में डिस्कस करेंगे ताकि और इसने और क्या चीज़ें की, इससे लगभग आपको इस वाले आज वाले लेक्चर में काफ़ी चीज़ें पता लगी होंगी। तो अगर आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो please like share subscribe to everyone, ताकि इस तरह की वीडियो आपको मिलती रहे फर्दर्स। तो इसको अगर आपने इसके इस ग्रुप के नीचे आपने व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको व्हाट्सएप लिंक भी मिल जाएगा, वहाँ पे आपको इसकी स्टडी मटेरियल भी मिलता रहेगा इसी तरह से। तो thank you for watching everyone, happy to learning.